नमस्कार दोस्तों, अगर एक समय तक आपने काफ़ी हस्तमैथुन किया और अब आपको लग रहा है कि मैंने पहले ना समझी या गलत आदतों के कारण अपने स्वास्थ्य को खो दिया है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि शरीर खोखला हो चुका है, आलस्य बहुत आता है, कोई भी काम करने का मन नहीं करता, तो ये वीडियो आपके लिए है। आपका शरीर खोखला नहीं बल्कि डैमेज हो चुका है दोस्तों। जिस तरह गाड़ियां जब बहुत चल जाती है तो हर तीन महीने पर हम उसकी सर्विस ज़रूर कराते हैं, उसी तरह जब बॉडी उम्र करने लगती है और गलत आदतों के कारण कमजोरी आ जाती है, उस वक्त आपको रिकवरी की ज़रूरत है। बहुत सारे लोगों को रिकवरी का असली मतलब ही नहीं पता। बॉडी रिकवरी का मतलब गलत आदतों की वजह से आई हुई कमजोरी को अच्छी आदतों को अपनाकर सही करना। आप अपने बॉडी की रिकवरी कैसे करेंगे, ये आज के इस वीडियो से आपको पता चल जाएगा। मैं इस वीडियो में आपको पांच बहुत ज़रूरी टिप्स बताने वाला हूं जो खुद मेडिकल साइंस ने पब्लिश किए हैं, जिसके अनुसार आप खराब से खराब कंडीशन में भी अपनी बॉडी को रिकवर कर पाओगे। चलिए जानते हैं इन पांच टिप्स के बारे में जिनको आपको अपने डेली रूटीन में फॉलो करना है। टिप नंबर वन, नींद हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। Depression, anxiety, confusion, dual personality disorder, phobias, इन सब की वजह है आपका कम सोना या ठीक से ना सोना। नींद एक ऐसी चीज़ है जो आज कोई ठीक से लेना नहीं चाहता। जब तक ज़बरदस्ती आंखें बंद ना हो जाए, रात को बिस्तर पकड़ने के चार घंटे बाद तक लोगों के आंखों में नींद की एक झलक तक दिखाई नहीं देती। वजह है फोन, अनबैलेंस्ड खाना और एक आदत देर तक सोने की। क्या आपको पता है आपकी इस खराब आदत के वजह से अगला पूरा दिन आपको आलस और सुस्ती का सामना करना पड़ेगा। अगले 21 दिन तक 8 घंटे की नींद लो। रात को 10 बजे सोकर सुबह 6 बजे उठकर देखो, बहुत गजब का मजा आ जाएगा और बहुत तरह की फिजिकल प्रॉब्लम रिकवर हो जाएंगी। पर एक ज़रूरी बात, रात को 10 बजे सोने जाओ तो शाम का खाना 7 बजे तक खा लेना है। Tip number two, restart your life. Past को पास्ट में छोड़कर अगर आगे बढ़ जाते हो तो आधी खुशी ऐसे ही आ जाएगी। ये तभी होगा जब आप एक नए तरह से लाइफ को स्टार्ट करेंगे। खुश रहना, हंसना, सकारात्मक सोचना, भविष्य को लेकर सकारात्मक रहना, ये सब वो चीज़ें हैं जो एक इंसान को अंदर से खुश रखती है। आप खुद देखेंगे, जब आप खुश रहते हैं शरीर जल्दी थकता नहीं है, एनर्जी ज़्यादा होती है, किसी भी काम में फोकस सही से होता है। तो चलिए लाइफ को रिस्टार्ट करिए। टिप नंबर थ्री, eat healthy nutrition. पहले काफ़ी हस्तमैथुन किया, अब फिर से रिकवर होना है, तो उसके लिए दिन भर में दूध, चने और मूंगफली का सेवन रोजाना करें। अच्छा खाना आपकी बहुत हेल्प करेगा। बेसिकली बॉडी के जो कोर डैमेज हुए हैं जंक फूड और ऑयली चीज़ों से, अच्छा खाना उन्हें रिकवर करने का काम करता है। एक हेल्थी न्यूट्रिशन बॉडी इम्यूनिटी को मजबूत करता है, बॉडी को इंटरनली रिकवर करता है, मेटाबॉलिज्म लेवल को बूस्ट करता है। अच्छा न्यूट्रिशन जैसे आप प्रोटीन की मात्रा बढ़ा लीजिए, बॉडी को हाइड्रेट रखिए। Tip number four, reduce screen time. Phone को देखने का टाइम कम करो। स्क्रीन का समय कम कर देने से आंखों का स्वास्थ्य सही होगा और दिमाग शांत रहेगा। अंधेरे रूम में घंटों तक फोन या लैपटॉप चलाना सच में बहुत खतरनाक हो सकता है। अपने स्क्रीन टाइम को 90% तक कम कर लो, यानी पहले जहां तुम चार घंटे फोन चलाते थे, अब उसे 40 मिनट कर दो। Tip number five, increase testosterone level. Testosterone hormone अकेला एक ऐसा हार्मोन है जो ऑलराउंडर की तरह काम करता है, यानी कि आप जितनी भी चीज़ें सोच सकते हो वो सारी चीज़ें सिर्फ टेस्टोस्टेरोन के बढ़ जाने से पूरी हो जाएगी। इसलिए अपना टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ाओ। आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल जितना बढ़ेगा, बॉडी की मर्दानगी, चेहरे का तेज, बॉडी का पावर, ये सभी चीज़ें उतनी ही बूस्ट होंगी। टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के लिए वर्कआउट और अच्छा खाना ये सबसे ज़रूरी होते हैं। बॉलीवुड के हीरो, क्रिकेट प्लेयर और हर पॉपुलर चेहरा टेस्टोस्टेरोन पर ही ज़्यादा काम करते हैं, क्योंकि इसके रिजल्ट में सब कवर हो जाता है। टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ाने के लिए मैंने एक पूरी वीडियो बना रखी है, उसको ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आया तो तुरंत लाइक और शेयर करना, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। जय श्री राम।